ये जो आप पत्ते देख रहे हैं ये कोई और नहीं, ये करंज के पत्ते हैं। दोस्तों, ये करंज इतनी पावरफुल और ज़बरदस्त जड़ी बूटी है कि कई प्रकार की बीमारियों को दूर करती है। आज से लगभग हजारों साल पहले लिखी गई प्राचीन संहिताओं और निघंटुओं में इसी करंज का वर्णन मिलता है, लेकिन इसकी जानकारी न होने के कारण हम करंज जैसे पौधे को साधारण समझ लेते हैं। करंज कोई साधारण वृक्ष नहीं है। आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथों में सुबह उठकर दांतों को साफ करने के लिए जिन जड़ी बूटियों की टहनियों का दातुन करने का उल्लेख मिलता है, इनमें करंज वृक्ष पहले नंबर पर है। करंज की टहनी का दातुन सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ये करंज का वृक्ष आपको पूरे भारत में देखने को मिल जाएगा। इसका वृक्ष मध्यम आकार का और छायादार होता है। इस प्रकार की इसकी पत्तियां होती है, आप ध्यान से पहचान लीजिए। इस वृक्ष पर सफ़ेद रंग के गुच्छों में पुष्प लगते हैं और इसके बाद फली लगती है। इसका आकार भी अर्धचंद्र के समान होता है। हिंदी भाषा में इसे करंज, करंजवा, किरमाल और पापर के नामों से जाना जाता है। संस्कृत साहित्य में इसे गुच्छ पुष्पक और नक्तमाल से पहचाना गया है। इसका अंग्रेजी नाम पोंगमा ऑयल ट्री और वैज्ञानिक नाम पोंगेमिया पिन्नाटा है। इसके पत्रों का आकार अंडाकार होता है तथा हरे रंग के और चमकीले होते हैं। इस पर सफ़ेद रंग के गुच्छों में पुष्प लगते हैं, तब इस वृक्ष की शोभा बढ़ जाती है। करंज का वृक्ष कई प्रकार की बीमारियों को दूर करता है। इसमें अनेक प्रकार के औषधीय गुण होते हैं। आयुर्वेद के अनुसार इसके गुणों की हम बात करें तो ये थोड़ा तीखा, कड़वा, कसेला, गर्म प्रकृति का और पचने में हल्का और तीक्ष्ण होता है। ये पित्त को बढ़ाता है और कफवात शामक होता है। पाचन क्रिया को मजबूत बनाता है और दांतों के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। ये त्वचा रोगों में रामबाण जड़ी बूटी की तरह काम करता है। त्वचा के संक्रमण को ये दूर करता है और अनेक प्रकार के त्वचा रोगों को नेस्त नाबूद करता है। तो दोस्तों, पहचान लीजिए इस करंज के वृक्ष को। ये आपको सड़क के किनारों पर भी आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि करंज का उपयोग औषध कार्य में किस प्रकार से किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं कि आंखों के लिए करंज का उपयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। अगर आंखों में किसी भी प्रकार की समस्या होती है, आंख लाल हो जाती है या आंखों में दर्द रहता हो तो करंज के बीजों को लाए और इसका कल्क बनाए और दूध में पकाए। दूध जब ठंडा हो जाए तब छान कर उस दूध से आंखों को अच्छी तरह धोए। इस प्रकार आंखों को दो से तीन दिनों तक धोते रहने से आंखों की कई प्रकार की समस्याएं दूर होती है। दोस्तों, दांतों के दर्द में भी करंज के वृक्ष का कोई जवाब नहीं है। दांतों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए करंज की टहनी का रोजाना दातुन करें। इसकी टहनी का रोजाना दातुन करने से पायरिया नष्ट होता है, दांतों में होने वाला दर्द मिटता है और दांत मोती जैसे चमकीले बने रहते हैं। करंज का दातुन करने का एक और बड़ा फायदा है, ये अरुचि को खत्म करता है। इसका रोजाना दातुन करने से भोजन के प्रति रुचि बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर आपको करंज का दातुन रोजाना न मिल सके तो करंज के पूरे पंचाग, इसकी छाल, जड़, पत्तों सबको मिलाकर इसको साव में सुखाकर जलाकर राख बना ले।
अब इस राख में नमक और फिटकरी मिलाकर पाउडर तैयार कर ले। इस पाउडर का रोजाना मंजन करने से भी दांत मजबूत बनते हैं और दांतों का दर्द मिट जाता है। अगर दांतों में से खून आ रहा हो या पायरिया हो तो ये भी नष्ट हो जाएगा। दांतों के दर्द को दूर करने के लिए और दांतों को स्वस्थ रखने के लिए ये करंज का वृक्ष बिल्कुल मुफ्त का और सरल इलाज है। अगर किसी को खांसी हो जाती है तो करंज के बीजों का चूर्ण बना ले और इसमें से एक से तीन ग्राम की मात्रा में लेकर शहद के साथ मिलाकर रोजाना चटाए। इससे साधारण खांसी तो मिटती ही है, अगर कुकुर खांसी हो जाती है तो ये भी दूर हो जाएगी। दोस्तों, करंज के बीजों में से तेल निकाला जाता है। ये चर्म रोगों का खात्मा करता है। त्वचा पर अगर किसी भी प्रकार का संक्रमण हो जाता है, चाहे दाद खाज खुजली हो या फोड़े फुंसी हो, इसमें करंज का तेल रोजाना लगाने से जल्दी ही फायदा होता है और आराम हो जाता है। इसके बीजों से निकाला हुआ तेल ही कारगर होता है। दोस्तों, ये त्वचा पर होने वाले विस्फोटक रोग को भी दूर करती है। इसके लिए करंज के बीजों के साथ समान मात्रा में तिल, सरसों, एरंड बीज और दूधी, इन सब औषधियों को मिलाकर पेस्ट बनाएं और इसका लेप रोजाना विस्फोटक पर लगाएं। इससे जल्द ही विस्फोटक रोग नष्ट हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी करंज वृक्ष की छोटी सी लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ।